नमस्ते विद्यारतेों एक बार फिर से केपी कॉलेज की ओनलाइन क्लास में मैं इतियास अध्यापक नरेंद्र पालसी आपका तहे दिल से हर्दिक श्वागत करता हूँ आज जो प्रक्रण लेकर आपके सामने उपस्तित हुआ हूँ वो बिये दितियावर्ष का टॉपिक बूगल वन्स के शाषक बाबर के बारे में विस्तार से अध्यन करेंगे बाबर का जो शाषन है वो 1526 से लगाकर 1530 इस्वी तक रहता है इसका टाइम पिरिड है 1526 से 1530 इस्वी तक उसका टाइम पिरिड रहता है भारत के अंत्रगत भारत में ये बाबर दो जगे से सासन चंचालित करता है दिल्ली और आगरा से अगर हम बाबर के बारे में कल हम अध्यन कर चुके थे कि बाबर के प्रार्यम्विक जीवन के बारे में आज हम बाबर के युद्धों के बारे में अध्यन करेंगे कि बाबर का जो बाबर जहरुदिन बाबर उसके बच्पन का नाम था उसका जो पहला युद था वो पानी पत का प्रथम युद्ध पानी पत का प्रथम युद्ध पानी पत का जो ये प्रथम युद्ध है ये वो 21 अप्रेल 1526 को लड़ा गया था कितने 21 अप्रेल 1526 को पानीपत का प्रतम युद लड़ा गया ये पानीपत है वो हरियाना में इस्तिते कापर है हरियाना कापर हरियाना में हरियाना में है ये पानीपत चो पानीपत के प्रथम युद में बाबर को इब्राहिम लोदी के दो दुस्वन आलम खा और दौलत खा लोदी बाबर को भारत में आने का निमंतरन देते कहीं बारे प्रस्ना आया गाए कि बाबर को भारत में आने का निमंतरन किस ने दिया था तो हो थे आलम खा और दौलत खा लोदी ने अभी बाबर भारत के इंत्रगत हरियाणा नामक इस्तान पर आता है तो वह यहां आकर अपने मैदान को सजाता है और बाबर अपने साथ में पानीपत के प्रतम युद में अपने दो तोफसी लेकर आये थे तोफसी उसका नाम था एक का नाम था उस्ताद अली और दूसरे का नामता मुस्तफा अली क्या नामता मुस्तफा अली को दो तोफ सी बाबर अपने साथ में लेकर आता है बाबर पानीपत के मैदान के अंतरगत आया अपनी मैदान सजाता है खाये खुदवाता है तोफो को लगवाता है और इदर वो बाबर राना सांगा का इंतरजार करता है राना सांगा ने उसे वसंद दिया था कि जब तुम इब्राहिम लोदी के विरुद आऊंगे तब मैं तुमारी साहिता करूंगा लेकिन राना सांगा जब अपने दर्बार के अंतरगत जाता है और अपने दर्बारियों से बात करता है कि एक हरी आक्रमनकारी आएगा जिसका नाम है बाबर वो इब्राहिम लोदी के विरुद आएगा और इब्राहिम लोदी के विरुद आएगा तब हम उनकी साहिता करेंगे इसके बदले में ये बाबर है वो में एक बटा दो देगा क्या देगा एक बटा दो में देगा तो राणा शांगा के दर्बारियों ने कहा कि हम राणा शांगा जी आप पागल हो गए क्या हम आप उसको एक बट्टा दे नहीं रहा है वो एक बट्टा एक बट्टा दे नहीं रहा है वो ले रहा है हमसे आप तो राणा शंगा आप तो इब्रहेम लोधी को दो बार यूद में प्रास्त कर चुके हैं बाबर दो तीन दिन उए बार बार इंतजार करता है के राणा शंगा मेरी सहिता करने के लिए आएगा फिर भी बाबर ने कहा कोई बात नहीं बाबर इसी समय दिलीक का इशासक इब्राह्म लोदी फिक्ष 21 अफरेल को इब्राह्म लोदी अपनी विशाल सैना के साथ में पानीपद के मैदान में आता है कितनें विशाल सैना के साथ में 21 अफरेल 1526 को इब्राहिम लोदी की सैना में 5 लाक सैनिक थे कितने थे 5 लाक में से 2 लाक हैं वो सवार सैनिक थे और 3 लाक हैं वो पैदल सैनिक थे लेकिन बाबर के पास इतनी सैना नहीं थी एक बार तो वो इब्राहिम लोदी की सैना को देखते हुए बाबर के सैनिक गवरा गए लेकिन फिर भी बाबर और इब्राहिम लोदी के मद्य पानिपत का भेंकर युद 21 अप्रेल 1526 को लड़ा गया जिसमें बाबर की विजय और इब्राहिम लोदी को पराजे का सामना करना पड़ा इब्राहिम लोदी की क्या हुई पराजे हुई सल्तनत काली नितियास में एक पहला सुल्तान था जो युद्ध भुमी में लड़ते हुए मारा गया था वो था इब्राहिम लोधी कई बार कमपीटेशन की अग्जाम के अंतरगत ये प्रशन पूछा गया है कि उस सुल्तान सल्तनत काली उस सुल्तान का नाम बताओ जो करते हुए मारा गया था वो था इब्राहिम लोधी की प्राजय हुई इस प्राजय का जो फ्रमुक कारण था इब्राहिम लोधी का क्यूंकि बाबर के पास में अथा तोप खाना था तो इब्राहिम लोधी के जो सवार जो सैनी गूड़े और हाती इब्राहिम लोधी की शे ये जो हाती गोड़े हैं उनके खुद के सैनी को कोई कुछन ले लगे ये उसका प्रह्मुक कारण था इब्राहिम लोदी की हार हो जाने के बाद भारत में मुगल वन्स की स्तापना हो गई 1526 में अगर आपका प्रशना आ जाए कि मुगल वन्स की स्तापना कव हुई किस यूद में पानी पत के यूद के बाद में और मुगल वन्स की वास्त्विक स्तापना किस यूद के बारे मे बाद में वोई थी खानवा के यूद दुखेबाल में इबरायम लोधी को राने के बाद ये बाबर हैं वो काबूल में सोने के सिख्य बाढ़ता है लोगों को क्या बारता है काबूल में सोने चांदी के शिक्क्य बाढ़ता है इसलिए इतियास में उसको कलेंदर के नाम से जाना जाता है किसको बाबर को चांदी के शिक्क्य बाढ़ता है काबूल में सांदी के शिक्क्य लोगों को बाढ़ता है पानी पत के पर्तम युद में इसलिए उसको इतियास में कलंदर का नाम से जाना जाता है किसको बाबर को पानीपत के परतम युद्ध के बाद में बाबर को अपने उपर इतना घमंड आ जाता है कि अब मुझे कोई नहीं हरा सकता है लेकिन फिर वो द्रश्टी डाल के पानीपत के युद्ध के बाद में बाबर की नजरें उस मेवार के शासक रानाशांगा की तरफ है और रानाशांगा को प्रास्त करके संपून हिंदुस्तान में अपना अधिपत की इस्तापित करना चाता था वो रानाशांगा से ऐसे तो आक्रमन कर नहीं सकता तो उसको बहना बनाना था तो रानाशांगा पर वशन भंग करने का आरोप लगाता है तो ने हमें पानीपत के प्रथम युद्ध में वसन दिया था कि जब आप आक्रमन करने के लिए आएंगे तो हम आपकी साहिता करेंगे लेकिन आप साहिता करने के लिए नहीं आए तो बाबर ने राणा शांगा पर वशन भंग करने का आरोप लगाया यह बाबर है जहरुदिन बाबर के नाम से परसीदे दिल्ली पर शकादी पती इस्तापित किया अब वो राणा शांगा को सबक शिकाना चाहता है राणा शांगा पर एक तो वशन भंग करने का आरोप लगया दूसरा कारण था राषांगा के उपर आक्रमन का पीलिया खार न जिसके पर राणा शांगा ने 1519 में मालवा पर अकरवन करके इस पर अपना अधिपत्यी इ estado किया था बाबर है वो पीलिया खार नदी को प्राप्त करना चाता था वो बाबर ने राणा शांगा को कहा कि पीलिया खार नदी हमें दे दो नहीं तो हमें युद्ध करके हम आपसे सीन लेंगे जब राणा शांगा इसकी बात को नहीं मानता है तो बाबर अपने एक युद्ध लड़ता है जिसका नाम है बाड़ी बयाना का युद्ध बयाना भरतबूर में बयाना का युद्ध राणा शांगा के विरुद्ध लड़ता है वो है 16 फरवरी 1527 को बयाना का युद्ध लड़ा जाता है जिसमें बाबर की हार हुई राणा शांगा की जीत हुई इस युद्ध में बाबर अपने सेना पती मेंदी राव खवाजा मेंदी राज खवाजा को बेजता है लेकिन खुद नहीं आता क्यूंकि उसे अपने आप पर एहंकार हो गया था पानी पर इस युद्ध में बाबर के पास में चला जाता है बाबर से कहता है कि मैं तो युद्ध भूमी में प्रास्ट होकर आ गया है इस में विजे बयाना के युद्ध में विजे प्राप्त करने के बाद राना शांगा के जो सैनिक हैं वो युद्ध भूमी में जोर जोर से नारे लगाने लगते हैं कि तैमूर भाग गया है तैमूर भाग गया है कौन से नारे लगा है तैमूर भाग गया है युद्ध लगते हैं कि बाबर नहीं भागा उनके सैनिकों को कहना था कि श्वैम तैमूर भारत देश से हिंदूस्तान से भाग गया है प्राना शांगा यश्न में डूब गये थे उसी समय बाबर ने पुना युद्ध करने के लिए उसी समय वो तैयार हो गया और अशानक बयाना से कुछ दूर एक खानवा है बाबर अपने श्वैम इस बार सैना लेकर खुद आएगा वो बाबर अपनी श्वैम सैना लेकर बयाना से कुछ दूर एक खानवा है खानवा वो भरतपूर जिल्ले के अंत्रगत है कहा पर है भरतपूर जिल्ले के रूपवास तैसिल के अंत्रगत है रूपवास तैसिल के ये एक हनवा नामकिस्तान पर अपनी सैना लेकर आ जाता है और वहाँ पर आने के बाद में अपनी सैना को यानि अपनी सैना को सजाता है वहाँ पर खाया खुदवाता है कुछ तोप खाने लगवाता है और और अपने साथ में वो दो तोपसी लेकर आया था एक का नाम था उस्ताद अली और दूसरे का नाम था मुस्थपा अली क्या नाम था मुस्थपा अली दो तोपसी भी अपने साथ में लेकर आया था खानवा ये खानवा और इदर राना शांगा राना शांगा और बाबर के मद्य खानवा का युद है वो 17 मार्श 1527 को बरतपूर जिल्ले के रूपवाश टैसिल के खानवा नामक इस्तान पर लड़ा गया इस युद में बाबर की विजय हुई और राना शांगा की हार हुई ये खानवा एक ऐसा युद था जिसमें सबसे पहले राना शांगा के द्वारा पाती परवन प्रथा इस्तापित की गयी थी जिसका मतलब होता है कि एक पहला असरता जिसमें सभी राजाओ को निमंतरन पहला दिया गया था इत्याँस में उल्लेक मिलता है किराण शांगा के जंडे के नीचे सांत राजा नौराव और एक सो चारराजा नौराव और 104 शाशक राजा के जंडे के नीचे चला करते थे और वो राजा यानि शाशक राणा शांगा की साइटा में उसी समय ततबर रहते थे जिसके अंत्रगद उदारंग के लिए उसी तवर है राव मालदेव हैं राव मालदेव के पिता गहंगा है और कहीं शाषक मुस्तपा आली है बहुत सारे जो शाषक हैं वो राणा शांगा के उस समय उनकी जंडे के नीचे चला गर करते थे एक बार ये खानवा का युद्ध राणा शांगा और बाबर के मद्य लड़ा गया और इस समय बाबर के पास इतनी सैना नहीं थी लेकिन राणा शांगा के पास बहुत अधिक शैना होने के कारण बाबर के सैना पती राणा शांगा की शैना को देखकर घबरा गए तो बाबर ने इन सैनिकों गबरा गए उदर एक काबुल से याँ पर काबुल से एक मुहमद सरीप नामक एक फकीर वाया उसने बवश्यवानी की कि बाबर हारेगा बाबर हारेगा तबी इनके सैनिकों को बाबर के सैनिकों को विश्वास हो गया था कि अब बाबा जी ने का इसका मतलब बाबर पका हारेगा उन्होंने बाबर के सैना पती ने बाबर से कहा कि भाई आप मुझे क्यूं मरवारे हो जीतेंगे तो आप लेकिन हमें क्यूं मरवारे हो बाबर ने अपने सैनिकों में जो सिस्पन करने के लिए इस युद्ध को जिहाद का नारा दिया जिहाद का नारा दिया जियाद युद्ध गोशित कर दिया जियाद का मतलब होता है धरम युद्ध खानवा का यूद कैसा था जियाद यूद का मतला धरम यूद गोशित कर दिया बाबर ने अपने सैनिकों को लंबा सोड़ा बासन देते हुए कहा कि यह एक धरमिक यूद है यह मुसल्मान और इंदूों का यूद उसके वो शाबिद कर दिया कि यह अपने इसलाम धरम का अभी सैना पतीनों कहा कि तुम इतना सच्चा मुसल्मान कैसे बन गिया है अगर तू सच्चा मुसल्मान होता तो सराब क्यों पीता भई तो उन्होंने उसी समय सराब के सारे सांधी के बरतंते इस शैनिकों के सामने तुड़वा दिये और उन्होंने तुड़वा दिये ज रानाशांगा गहेल हो गया इतियास में शा उलीक मिलता है कि मेवार के सासक राणाशांगा के सुरीर पर अस्जी गहाँ हेक श्री पर कितने गहाँ हो तो जाते हैं तो जाला अज्जा उनका सहना पति था जाला ten ब़े दरतnow हो करता है और रानाशांगा काAS तो मुकटे वो खुद धारन करता है राना शांगा को युद्ध भूमी से जाला अज्जा है वो उसे बच्छवा है जो दोसा में उसको पोंचया जाता है किसको राना शांगा को जाला अज्जा के द्वारा और उनका मुकट धारन किया जाता है बाबर के द्वारा जहला अज्जा का शर सीर से धड़ड़ अलग कर दिया जाता है और जब राणा जब बाबर के द्वारा जहला अज्जा का शीर देखा जाता है तो वो राणा शंगा नहों कर एक जहला अज्जा का शीर हुआ करता है तब उन्होंने कहा कि मुझे पता था कि ऐसा बादू शाषक का धड़ इतने जल्दी तो अलग नहीं हो शकता है उन्होंने इसके बाद में बाबर ने संपूर्ण राजपुतो के सर की उन्होंने एक मिनार लगवा दी खानवा युद के बाद में इसने बाबर ने इसमें युद को आगे इतियास में एक और उलेग मिलता है कि खानवा युद को बाबर नामा के अनुसार खानवा युद को अनेनाई गोशित गिया गया था वो बाबर नामा के अनुसार खानवा के युद्ध को बाबर नामा बाबर नामा के अनुसार जो तुर्की बासा के अंतरगत लिखा गया है बाबर नामा कौन सी बासा के अंतरगत लिखा तुर्की बासा में इस बाबर नामा के अनुसार खानवा के युद्ध को अर कि tat अदिनाएं गोषित कर दिआ गया था खानवा की आगे और इत्यास में जानकारी प्राप्त वती हैं की खानवा यूद के बाद में बाबर ने रॉडस अंगा की पतनी कर्मावती को राना-शंगा की पतनी कर्मावती को अपनी हिंदू पुत्री गोशित करता है क्या करता है हिंदू पुत्री गोशित करता है कौन राणा बाबर करमावती को अपनी हिंदी पुत्री गोशित की थी बाबर नामा के अनुसार ये बाबर नामा के अंत्रगत ही बताया गया है आगे इतियास में उल्लेक मिलता है कि राणा शांगा की मृति के बाद राजपूतों का जो शासन है वो संदेरी के शासक मैदिनी राए के द्वारा चलाया जाता है इसके बाद में बाबर अपने संपून इंदुस्तान को शासन करने के लिए एक और यूद लड़ता है जिसका नाम है संदेरी का यूद संदेरी में एक शासक विराजते हैं उनका नाम है मैदिनी राए क्या नाम है मैदिनी राए मैदिनी राय के विरुदे के युद होता है जिसका नाम है संदेरी का बाबर और मैदिनी राय के मद्ये के युद लड़ा गया जिसको इतियास में संदेरी के युद के नाम से जाना जाता है संदेरी का यूद 29 जनवरी 1528 को एतियासिक यूद लड़ा गया और इस यूद को बाबर ने जियाद यूद गोशित कर दिया था जिहाद यूद जियाद का मतलब होता है दरम यूद इस यूद में मैदिनी राय के सभी सैनिकों ने अपनी खुद की पतनियों को इसीर धर से जाता और उसका धेर लगवा दियाता इतियास में ऐसी जानकारी प्राप्त होती है और इस यूद में मैदिनी राय प्रास्त होता है और बाबर की विजे होती है क्या होती है विजे इसके बाद में ये बाबर एक और यूद लड़ता है जो है इतियास में घहगरा यूद के को लड़ा गया था ये युद्ध अबगान साशक अबगान शाशक नूश्रत साव बाबर के मद्य लड़ा गया जिसमें नुश्रत साऀ की प्राजे उई और बाबर की विजय वोई इस दोनों कोई बाद में एक संधी यानि दोस्ती हो जाती है। गागरा एक घागरा नदी के टट पर ये युद लड़ा गया था इसलिए उसको घागरा के युद के नाम से जाना जाता है। ये अबगानों और बाबर के मद्य लड़ा गया था घागरा के यूद के अंत्रगत पर ये यूदे कैसा था जो थल और जल दोनों पर लड़ा गया था ऐसा कौन सा यूद है जो जल और थल दोनों इस्तान पर लड़ा गया वो घागरा का यूद था चैं मई 1529 को लड़ा गय गागरा के यूद में इंदुस्तान में सबसे पहले नावों का प्रियोग किया गया था बाबर के द्वारा अपने जीवनकाल में कौन-कौन से अतियासिक यूद यानि कौन-कौन से यूद अतियासिक प्रसिद्ध यूद लड़ेगे बाबर का जो पहला यूद था वो था प का युद्ध खानवा का युद्ध हुआ था किसा कि कहने वह पंद्रा सो शताईश को लड़ा गया कि तीसरा है संदेरी का युद्ध संदेरी का युद है वो 1528 को लड़ा गया चोता है जो बाबर का अंतिम युद था गागरा का युद गागरा का युद है वो सेमई 1529 को लड़ा गया देखो बाबर ने जितने भी युद लड़े एक एक साल का अंतर है 1526 में लड़ा 1527 में लड़ा 1528 में लड़ा 2330 के अंतरगत बाबर की क्या हो गई मित्यू हुई थी बिमार होने के कारण बाबर की एक इच्छा थी कि मैं जान से आया हूँ वह मुझे दपनाया जाए तो बाबर को पहले आग्रा में दपनाया गया था और फिर इसके बाद में उसको काबूल में ले जाकर दपनाया गया और बाबर को काद अपनाया गया था काबूल में आगे इत्यास में बाबर के बारे में उल्लेक मिलता है कि बाबर ने दो मज्जिद बनाई थी एक मज्जिद उसने पानीपत में बनाई थी दूसरी मज्जिद उसने बनाई थी संबलपूर में उन्होंने पानीपत में जो मज्जिद बनाई थी उस मज्जिद वो मज्जिद थी काबूली मज्जिद कौनसी मज्जिद थी काबूली मज्जिद और उन्हों संबल में मज्जिद बनाई थी वो थी जामा मज्जिद बाबर के एक सेनापती थे जिसका नाम था मक्की खा मीर बाकी क्या नाम था जिसने 1528 में राम मंदिर को तुड़वा कर बाबरी मजजित बनाई थी जो ये विवाद अभी सुलज गया है बाबरी मजजित का उसने क्या किया था निर्वान क्या तुड़वाया था या बाबरी मजजित को बनाई थी राम मंदिर को तुड़वा कर मीर बाकी नामक बाबर के शैनापती ने आगे हम बाबर एक पहला ऐसा साथ सकता जिसने सारवजनिक शभाभवन कहीं परकार के बनवाए थे आज हमने बाबर के बारे में विस्तार से जानकारी प्राप्त की बाबर ने कौन सा यूद लड़ा, कौन सा यूद में उसे विजे प्राप्त हुई कैसे उसने मुगल बन्स की स्तापना की इस वीडियो के अंतरगत हमने सभी पढ़े हैं इस वीडियो के ओपर अपनी पर्ति किरिया जरूर वैक्त कीजिएगा इतना कहकर धन्यवाद